नमस्ते, मैं हूं Payal Rohatgi और आज मैं आपके सामने कुछ प्रश्न रखने वाली हूं और उन प्रश्न के उत्तर जो मैंने पढ़े वो भी शेयर करने वाली हूं और ये प्रश्नों से शायद आपकी दुविधा सुलझ जाए कि हिंदुस्तान को हिंदू राष्ट्र घोषित करना क्यों आवश्यक है। जो हिंदू इस घमंड में जी रहे हैं कि अरबों सालों से सनातन धर्म है और इसे कोई मिटा नहीं सकता, उनसे केवल ये सवाल पूछे जाते हैं, Afghanistan से हिंदू को किसने मिटा दिया? काबुल जो भगवान राम के पुत्र कुश का बनाया शहर था, आज वहां एक भी मंदिर नहीं है। गंधार जिसका विवरण महाभारत में है, जहां की रानी गंधारी थी, आज उसका नाम कंधार है और आज वहां पर एक भी हिंदू नहीं है। ये मुझे मैसेज व्हाट्सएप पर आया है, इसलिए मैं इसे पढ़ रही हूं जनहित में, हिंदू हित में। कंबोडिया जहां राजा सूर्यदेव बर्मन ने दुनिया का सबसे बड़ा मंदिर अंकोर वाट बनाया, आज वहां पर एक भी हिंदू नहीं है। बाली द्वीप में 20 साल पहले तक 90% हिंदू थे, आज सिर्फ 20% बचे हैं। कश्मीर घाटी में सिर्फ 25 साल पहले 50% हिंदू थे, आज ऑब्वियसली हम सबको पता है कि कैसे कश्मीरी पंडितों को वहां से निकाल दिया। एक भी हिंदू नहीं है जो कश्मीरी पंडित हो, मगर ऑब्वियसली अब कश्मीरी पंडितों का रिहैबिलिटेशन हो सकेगा क्योंकि आर्टिकल 370 को निकाल दिया। केरल में 10 साल पहले तक 60% जनसंख्या हिंदुओं की थी, आज सिर्फ 10% जनसंख्या हिंदुओं की है। नॉर्थ ईस्ट जैसे सिक्किम, नागालैंड, आसाम आदि, वहां भी हिंदुओं की जनसंख्या कम होती जा रही है। मित्रों, जी हाँ, द वर्ड मित्रों, 1569 तक ईरान का नाम पारस या पर्शिया होता था और वहां एक भी मुस्लिम नहीं था, सिर्फ पारसी रहते थे। मगर जब पारस पर मुसलमानों ने आक्रमण किया तब पारसी बूढ़े बुजुर्गों ने अपने नौजवानों से यही बात कही जो आज के हिंदू कहते हैं कि हमें कोई मिटा नहीं सकता, लेकिन ईरान से सारे के सारे पारसी मिटा दिए गए। धीरे धीरे उनका कत्लेआम और धर्म परिवर्तन होता रहा। एक नाव में बैठकर एक इक्कीस पारसी किसी तरह से गुजरात के नवसारी जिले के उधार उदावाड़ा गांव में पहुंचे और आज पारसी सिर्फ भारत में ही गिनती की संख्या में बचे हैं। हमेशा शांति की भीख मांगने वाले हिंदुओं, आज तक के इतिहास का सबसे बड़ा संकट अब हिंदुओं पर आने वाला है। ईसाइयों के 80 देश और मुसलमानों के 56 देश हैं और हिंदुओं का एकमात्र देश है भारत, मगर उसे भी हिंदू राष्ट्र घोषित करने के लिए लोग अड़चन पैदा कर रहे हैं। लोग यानी लिबरल्स, और इन लिबरल्स में कुछ हिंदू भी है। मैंने 10 लोगों से पूछा कि जो हिंदू थे कि आप किस जाति के हो, तो उन 10 लोगों ने कहा कि उनमें से किसी ने कहा मैं Rajput हूँ, किसी ने कहा मैं ब्राह्मण हूँ, किसी ने कहा मैं जाट हूँ, किसी ने कहा मैं Jain हूँ, किसी ने कहा मैं अग्रवाल हूँ। मगर ऑब्वियसली सब लोगों ने अलग अलग जाति बताई। मगर जब मैंने यानी इस लेखक ने दस मुसलमानों से पूछा कि आप कौन सी जाति के हैं तो उन्होंने सिर्फ यही कहा कि वो मुसलमान हैं। मुसलमानों में भी जातियां हैं, मगर ऑब्वियसली वो इन जातियों के भेदभाव में नहीं आते, वो सिर्फ अपने आप को मुसलमान कहते हैं और एकजुट रखते हैं। मगर हिंदू ये जातियों में बंटकर ऑब्वियसली अपने आप को बांटते हैं और जिसकी वजह से आज सबसे बड़ा संकट उनके ऊपर आएगा अगर वो अभी भी नहीं समझेंगे एकजुट होना और कैसे जातिवाद को भारत से खत्म करना और सरकार या I think लोगों की, लोगों के सामने ये बात को रखना कि भारत को हिंदू राष्ट्र घोषित करना बहुत आवश्यक है। हिंदू राष्ट्र यानी राष्ट्र जहां पर हिंसा नहीं होती, हिंदू का मतलब हिंसा से दूर। तो मैं चाहती हूं कि भारत सरकार ऑब्वियसली मेरे इस वीडियो पर गौर करे जो बहुत ही पोलाइट वे में इंफॉर्मेशन शेयर कर रहा है कि क्यों भारत को हिंदू राष्ट्र होना चाहिए। नमस्कार।